दोस्तों, आप अगर नए मैकेनिक हो और आपको रेजिस्टेंस के बारे में पता नहीं है कि इसका वैल्यू कितना है, कोई भी रेजिस्टेंस के बारे में आपको पता नहीं है, तो आप कोई भी सामान को रिपेयर नहीं कर पाओगे। हाँ दोस्तों, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सामान को जैसे T colour TV, DTH, LED, कुछ भी हो, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सामान को आप रिपेयर नहीं कर पाओगे। उससे पहले आपको इसका वैल्यू वैल्यू जानना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, इसका वैल्यू कैसे पता लगाते हैं, आज मैं इस वीडियो में इस तरह से आपको समझाऊंगा कि जब आप हाथ में लेते ही आप बता दोगे कि इसका मान कितना है कोई भी रेजिस्टेंस का। तो आज भी इस वीडियो में मैं इस तरह से समझाने वाला हूं कि आप सिर्फ एक रेजिस्टेंस को देख लोगे तो आप तुरंत बता दोगे इसका वैल्यू कितना है। तो चलिए दोस्तों, आज मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं और आपको बारी बारी से समझाता हूं। तो दोस्तों, आपको पूरा वीडियो देखना है। इसी वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगा। इसी वीडियो में मैं आपको रेजिस्टेंस का पूरा मान ज्ञात करना सिखा दूंगा, इसका वैल्यू कितना है सिखा दूंगा। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, कोई भी रेजिस्टेंस का मान, उसका वैल्यू को पता लगाने के लिए उसको कलर आपको देखना है। देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर कलर है, कोई भी रेजिस्टेंस में कलर रहेगा, आपको कलर देख के पता करना है कि कौन सा रेजिस्टेंस का वैल्यू कितना है, उसका मान कितना है। देख सकते हो दोस्तों, तो मैंने यहाँ तीन क्वालिटी का रेजिस्टेंस लिया हूँ। उससे पहले मैं आपको इसका कलर के बारे में बता बताऊंगा दोस्तों। तो सबसे पहले आपको मैं कलर के बारे में बताता हूँ, उसके बाद मैं समझाता हूँ किस तरह से आपको मान ज्ञात करना है।
सो फ्रेंड्स, मेरे हाथों में जो रेजिस्टेंस है इसे ध्यान से देखिए, इसमें कलर लगा हुआ है, जैसे कि गोल्डन, ऑरेंज, ग्रीन और ब्राउन कलर लगा हुआ है। तो गोल्डन और सिल्वर कलर जो होते हैं वो लास्ट कलर माना जाता है, पहला कलर कभी भी इसे माना नहीं जाता है, वो लास्ट कलर होगा। तो उसके बारे में बताता हूँ। तो सबसे पहले आप कलर के कोड के बारे में आप जान लीजिए, तभी आप ज्ञात कर पाओगे। तो ब्लैक कलर जो होते हैं फ्रेंड्स, जो काला होते हैं वो जीरो होते हैं उसका कोड, और ब्राउन जो होते हैं भूरा वो एक होते हैं, रेड लाल वो दो होते हैं, और ऑरेंज जो होते हैं फ्रेंड्स वो तीन होते हैं, और येलो जो होते हैं वो चार होते हैं, और ग्रीन जो हरा कलर होते हैं वो पाँच, और ब्लू जो होते हैं नीला कलर का वो छः होते हैं, और वायलेट जो होते हैं बैगनी ये सेवन होते हैं, इसका जो कोड है सेवन, और ग्रे जो सलेटी होते हैं वो एट होते हैं, और वाइट जो सफ़ेद कलर का होते हैं वो नाइन होते हैं। और गोल्डन जो है फ्रेंड्स, आपको बाद में मैं समझाऊंगा, गोल्डन जो कलर होते हैं वो पाँच पाँच परसेंट जो है, फाइव परसेंट जो है माइनस प्लस, और सिल्वर कलर जो होते हैं वो टेन परसेंट माइनस प्लस। ठीक है फ्रेंड्स, आपको बाद में मैं उसका परसेंट के बारे में मैं समझा समझाता हूँ माइनस प्लस का। ठीक है, तो आज मैं इस रेजिस्टेंस का सबसे पहले मैं ज्ञात करके आपको बताऊंगा कि किस तरह से ज्ञात करना है। ठीक है, तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो फ्रेंड्स, तभी जाके आप इसका मान ज्ञात कर सकते हो। ये जो कोड है रेजिस्टेंस का, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसे ज्ञात कर लीजिए। और मैं आपको किस तरह से ज्ञात करना है इसके कलर को देखकर, कोड को लिखकर आगे मैं आपको बताता हूँ। और वीडियो को पूरा देखो।
तो चलिए फ्रेंड्स, मैं कोई भी एक रेजिस्टेंस को ले लेता हूं और उसका मान ज्ञात करके आपको बताता हूं कि किस तरह से मान को ज्ञात करते हैं। तो मैंने जो रेजिस्टेंस लिया हूं फ्रेंड्स, इसका फर्स्ट कलर आप ध्यान से देखोगे तो इसका जो फर्स्ट कलर है वो ब्राउन है, सेकंड कलर जो है ग्रीन है और थर्ड कलर जो है वो ऑरेंज है और फोर्थ कलर जो है वो जो लास्ट वाला कलर है वो है गोल्डन, ठीक है। तो आपको एक बात ध्यान रखना है फ्रेंड्स, गोल्डन और सिल्वर कलर को कभी भी फर्स्ट कलर नहीं मानना है, वो जो है लास्ट कलर मानना है, ठीक है। तो फर्स्ट कलर यहाँ पर क्या है फ्रेंड्स, फर्स्ट कलर जो है ब्राउन है। तो तो इसका जो फर्स्ट कलर ब्राउन है फ्रेंड्स, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसका ब्राउन जो है उसका कोड एक है, तो आप देख सकते हो मैंने एक लिख दिया। अब देख सकते हो यहाँ पर फ्रेंड्स ब्राउन कलर एक है, तो मैंने यहाँ पर एक लिख दिया, जैसे आप देख सकते हो। अब सेकंड कलर आप देख सकते हो फ्रेंड्स, इसमें ग्रीन है, तो इसका जो कोड होते हैं वो पाँच होते हैं, ठीक है। तो हम वहाँ पर पाँच लिखेंगे, जैसे मैं लिख रहा हूँ इस तरह आपको भी लिखना है। तो चलिए हम पाँच लिख देते हैं यहाँ पर। तो इस तरह से मैंने पाँच लिख दिया फ्रेंड्स। अब मुझे थर्ड कलर को देखना है, तो थर्ड कलर जो है वो है ऑरेंज, तो इसका मान जो होते हैं वो तीन होते हैं। तो अब हमें इसे यहाँ पर तीन नहीं लिखना है फ्रेंड्स, आपको आगे बताता हूँ कि क्या लिखना है। तो उसका मान तीन है, इसका जो कोड है तीन होते हैं, तो मुझे क्या करना है, ट्रिपल जीरो लगाना है। मैंने तीन बार जीरो लिखा, ठीक है। सो फ्रेंड्स, अगर चार बैंड का रेजिस्टेंस है तो आपको क्या करना है, दो कलर जो सबसे पहले का है तो जितना कोड होगा उतना ही लिखना है, और तीसरा नंबर का जो कलर होते हैं उसमें उतना ही जीरो लगाना है जितना उसका कोड होते हैं, ठीक है फ्रेंड्स।
और रेजिस्टेंस के जो लास्ट वाला कलर होते हैं फ्रेंड्स वो सिल्वर या तो गोल्डन होता है, तो इसमें गोल्डन है, ठीक है। तो हम गोल्डन के बारे में अभी बताता हूँ आपको। तो पहले जो मैंने लिखा आप देख लीजिए अच्छा से, पहला कलर था ब्राउन तो मैंने ब्राउन एक लिख दिया, और दूसरा कलर था ग्रीन तो मैंने पाँच लिख दिया, और जो तीसरा कलर था आप देख सकते हो ये ऑरेंज था, यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड्स, आपको अच्छा से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये यहाँ पर आप देख सकते हो तीसरा कलर जो है ये ऑरेंज है, तो ऑरेंज में मैंने क्या लगाया, तीन जीरो लगाया, ठीक है, क्योंकि ऑरेंज तीन है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ऑरेंज का जो कोड है यहाँ पर नारंगी कलर का वो तीन है, तो मैंने तीन जीरो लगाया। अब इसको हम एक हज़ार से भागा करेंगे तो ये कितना होगा फ्रेंड्स, अगर मैं एक हज़ार से इसको भागा करूँगा तो ये पंद्रह निकलेगा, ठीक है, मतलब ये पंद्रह किलो ओम्स, ठीक है, पंद्रह किलो ओम्स है, ठीक है फ्रेंड्स। देख सकते हो ये रेजिस्टेंस का जो मान है ये पंद्रह किलो ओम है। आप मल्टीमीटर से चेक कर सकते हो और इस तरह से कोड मिला सकते हो, तो ये पंद्रह किलो ओम्स है। अब मैंने लास्ट वाला जो बताया था फ्रेंड्स ये गोल्डन कलर है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने पाँच परसेंट माइनस और पाँच परसेंट प्लस, तो यहाँ जो पंद्रह परसेंट है, पंद्रह किलो ओम्स हुआ इस रेजिस्टेंस का मान, ये जो रेजिस्टेंस का मैंने मान ज्ञात किया तो पंद्रह किलो ओम हुआ। तो इसके लास्ट वाला में जो गोल्डन कलर है तो इसमें क्या होता है, प्लस माइनस पाँच परसेंट कम या ज़्यादा हो सकता है, ठीक है फ्रेंड्स।
पंद्रह के से पाँच परसेंट कम हो सकता है या तो पाँच परसेंट ज़्यादा हो सकता है resistance, इसीलिए इसका लास्ट वाला कलर गोल्डन दिया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं दूसरा resistance का मान आपको ज्ञात करके दिखाने वाला। मैंने दूसरा resistance ले चुका हूँ और इसका मैं कोड अब कलर दिखा रहा हूँ, देख सकते हो यहाँ पर देख सकते हो पहला जो कलर है वो ब्राउन है और दूसरा कलर है वो ब्लैक है और तीसरा जो कलर है वो रेड है और चौथा जो कलर है वो गोल्डन है। ठीक है, तो आपको पता है फ्रेंड्स जो पहला कलर है ब्राउन तो उसका उसका जो मान होगा वो एक होगा। ठीक है, तो ब्राउन जो है एक हुआ इसका मान और दूसरा कलर जो है फ्रेंड्स अब देख सकते हो ये ब्लैक है दूसरा कलर यहाँ पर देख सकते हो, तो इसका मान जीरो होगा। ठीक है, अब तीसरा कलर जो है फ्रेंड्स आपको तीसरा कलर रेड है, तो यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स रेड का मान जो होते हैं वो दो होते हैं, उसका जो कोड है दो होते हैं। तो हमको अब क्या करना है फ्रेंड्स, हमको अब दो नहीं लिखना है, यहाँ पर दो जीरो लिखना है। ठीक है, तो अब इसको आप एक हज़ार से भाग करोगे तो कितना होगा, तो एक हज़ार से अगर इसे भागा करोगे तो वन किलो ओम्स होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आप हिसाब मिला लीजिए, वन किलो ओम्स होगा। और लास्ट में जो है आप देख सकते हो ये गोल्डन कलर है, तो इसका जो प्लस माइनस फाइव परसेंट, अगर सिल्वर रहता तो दस परसेंट कम या ज़्यादा होता, लेकिन ये गोल्डन है तो प्लस माइनस फाइव परसेंट। अब मैं तीसरा resistance को आप कलर कलर को ज्ञात करके आपको दिखाने वाला हूँ। ठीक है, सो फ्रेंड्स मैंने तीसरा resistance ले चुका हूँ और इसका जो कलर है अब देख सकते हो कैमरा में अच्छा से नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन ये ग्रे है। ठीक है, ये सलेटी कलर है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हो यहाँ पर मान सलेटी कलर का। चलिए यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड्स ग्रे कलर जो सलेटी होते हैं इसका मान होते हैं आठ, तो हम यहाँ पर आठ लिख देते हैं फ्रेंड्स। चलिए मैंने आठ लिख दिया और उसके बाद आप देख सकते हो फ्रेंड्स रेड कलर है, तो रेड दो होते हैं तो मैंने दो लिख दिए। और तीसरा कलर आप देख सकते हो फ्रेंड्स ये ऑरेंज है। ठीक है, तो ऑरेंज ऑरेंज का जो वैल्यू होते हैं वो तीन होते हैं, तो मैं तीन ट्रिपल जीरो लगाएंगे यहाँ पर। तो आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर मैं एक हज़ार से इसको भागा देंगे, यहाँ बिरासी हज़ार हो चुका है तो हम एक हज़ार से भागा देंगे तो ये बिरासी किलो ओम्स होगा। ठीक है, ये बिरासी किलो ओम्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो resistance है ये बिरासी किलो ओम्स का resistance है और इसका भी जो लास्ट वाला है वो गोल्डन है, तो इसका भी पाँच परसेंट माइनस या तो प्लस हो सकते हैं, बिरासी के से पाँच परसेंट कम या ज़्यादा हो सकते हैं। तो दोस्तों मैंने बहुत ही अच्छे से समझाने की कोशिश किया और आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, देख सकते हो यहाँ पर पूरा यहाँ पर चैट है। आप अगर स्क्रीनशॉट लेके आप ज्ञात कर लोगे तो आप हाथ में लेते ही पता कर लोगे कि कौन सा resistance कितना वैल्यू का है। तो दोस्तों मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना। Thank you, thank you so much.